Hello everyone, welcome to CLAT Adda247। स्वागत है आप सभी का, मैं सोनू कुमार आप सभी का वेलकम करता हूं। अब यहां पर हम बात करने वाले हैं कि आपका आंसर की यहां पर आउट हो चुका है और सभी विद्यार्थी ने अपना आंसर चेक भी कर लिया कि वो उनके नंबर जो हैं वो कितने बन रहे हैं, और उसके बेसिस पर जब आंसर की आउट हुआ तो हमने यहाँ पर एक पोल करवाया, एक डाटा हमने यहाँ पर कलेक्ट किया है। डाटा कलेक्ट करने का जो हमारा प्रोसेस रहा है वो टेलीग्राम के थ्रू हमने बच्चों से बात करी, उनके लिए एक पोल डाला जहां पर उन्होंने वोटिंग करी है, और प्लस यूट्यूब पर भी हमने यहाँ पर पोल करवाया जिस जहां पर बच्चों ने अपना रिस्पांस दिया कि हाँ मेरा स्कोर इतना बनना है, मेरा स्कोर इतना बनना है। उस डाटा के आधारित हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि जो रिस्पॉन्स यहाँ पर मिला बच्चों का उसके अनुसार अगर हम देखें तो एक एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है वो हमारे लिए क्या बन सकता है। तो एक बार चलते हैं उस डाटा की तरफ और उस डाटा को एक बार हम यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर ये डाटा जो है वो टेलीग्राम पर हमने जो वोटिंग वोटिंग कराया था बच्चों के बीच में, तो टेलीग्राम के डाटा के अनुसार अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पर बच्चों ने जो अपने मार्क्स को लेकर यहाँ पर वोटिंग करी है वो क्या रहा है, है ना। तो बेसिकली अगर देखें तो 19% विद्यार्थियों ने यह कहा है कि उनका नंबर जो है वो 200 से अधिक आ रहा है। 21% 180 से 200 के बीच है, 33% 160 से 180 के बीच है, 18% 140 से 160 के बीच है और 25% जो है वो बिलो 140 बताए जा रहे हैं, राइट। तो अब देखो बेसिकली यहाँ पर कैटेगरी वाइज भी डिपेंड करता है कि कट ऑफ यहाँ पर क्या हो सकता है और आपका चयन जो है, आपका सिलेक्शन जो है वो किस नंबर के ऊपर रहने वाला है। लेकिन मैक्सिमम डाटा की अगर हम बात करें हैं, मैक्सिमम लोग जो हैं वो लगभग कितने के आसपास स्कोर किए हैं, एक एक्सपेक्टेड मिनिमम कट ऑफ अगर हम डिसाइड करें तो वो मेरा यहाँ पर क्या बन सकता है, राइट। यानी कि अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो अपने आप को सुरक्षित महसूस करें कि हाँ ठीक है, अगर लिस्ट निकलता है तो हम कहीं ना कहीं मेरा चांस है कि मैं मुझे कॉलेज वहां पर मिल जाए। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ विद्यार्थी की अगर हम बात करें तो ज्यादातर विद्यार्थी जो हमारे इस कैटेगरी के अंदर में फॉल कर रहे हैं, है ना। इस कैटेगरी के अंदर करीबन 60% से अधिक विद्यार्थी हैं जो कि नंबर जो है जिनका नंबर इसके आसपास रहा है, यानी कि 180 के आसपास स्कोर करने वाले हैं, 160 के आसपास स्कोर करने वाले हैं, 140 के आसपास स्कोर करने वाले हैं। तो यहां से एक अंदाज जो है वो हमें मिल रहा है कि कहीं ना कहीं कट ऑफ जो है वो लगभग इसी नंबर के आसपास रहेगा। हाँ, इट डिपेंड्स कि कैटेगरी वाइज जब हम डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे तो वो नंबर मेरा थोड़ा सा अलग होगा। तो ये टेलीग्राम का डाटा है, ये बच्चों ने वोट किया। अब हम यहाँ पर आते हैं एक यूट्यूब के डाटा पर जो हमने अपने चैनल पर ही वोटिंग कराई, पोल कराई, उसके अनुसार यहाँ पर देखिए फिर से अगर हम देखें यहाँ पर तो मैक्सिमम डाटा जो है वो आपका कहां से कहां तक लाई कर रहा है, इस नंबर के बीच में मैक्सिमम डाटा आपका यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। अगर आप ध्यान से देखो तो फिर से जो मैक्सिमम डाटा है वो इसी नंबर के बीच यहाँ पर आपके बीच में आ रहे हैं, है ना, 160 से 180, 140 से 160 और उसके बिलो 140 के बिलो। तो यहां पर भी देखिए 30%, 11%, 20%, यहां पर भी 60% से ज्यादा विद्यार्थी यहां पर हमारे डाटा के अंदर हैं जो कि स्कोर इन्होंने इतना किया है, ठीक है। 200 प्लस वाले भी विद्यार्थी हैं लेकिन वो उतने ज्यादा उनकी मात्रा नहीं है, पंद्रह पंद्रह परसेंट बारह परसेंट विद्यार्थी ऐसे हैं जो कि 200 से ज्यादा अधिक स्कोर किए हैं, बहुत से बहुत किए हैं, राइट। तो हम बेसिकली चलेंगे, अब यहां पर देखो टोटल 22% दिया गया है, है ना। अब ये एक्चुअली है क्या, मैं एक चीज और यहां पर नोट कर दूं आप लोगों को कि ये हमने पोल करवाया है ना, ये हमने पोल कराया।
जो हमारे यूट्यूब पर हुआ, जो हमने टेलीग्राम चैनल पर करवाया, बच्चों का रिस्पॉन्स लिया हमने। हाँ, यहाँ पर कुछ जो है वो करेक्शन भी रह सकता है। यहाँ पर बच्चे जो हैं वो कुछ विद्यार्थियों ने ऐसा भी किया होगा कि उन्होंने वोटिंग करते वक्त जो है वो उनके मन में जो आया वो उन्होंने वोट कर दिया होगा। तो थोड़ा सा आप एरर लेकर चलें इन चीज़ों में, है ना, थोड़ा सा एरर परसेंटेज भी जरूरी है क्योंकि एग्जैक्ट हम चीज़ों को नहीं मान सकते, लेकिन हाँ एक अंदाजा है ना, एक हमें अंदाजा यहाँ पर मिल चुका है कि हाँ ऑन एन एवरेज अगर हम बात करें तो ऑन एन एवरेज विद्यार्थियों ने इतना स्कोर जो है वो अपने, अ, पीजी वाले एग्जामिनेशन में किया है। उसके अनुसार अगर हम आए कि एक कट ऑफ हमारा क्या बन सकता है, तो मैं एक सेफ कट ऑफ की बात करूंगा कि सेफ अगर इतने नंबर हैं तो आप कट ऑफ क्लियर करने लायक बन सकते हैं। ठीक है, मेरी बात को ध्यान दीजिएगा। देखो, मैं एनटीए नहीं हूं या कोई भी व्यक्ति जो कट ऑफ आपको बता रहा है वो एनटीए नहीं है। एनटीए डिसाइड करेगा कि कट ऑफ क्या रहने वाला है। लेकिन जिस प्रकार से विद्यार्थियों ने पेपर दिया है, जिस प्रकार से उन्होंने अपना रिस्पॉन्स हमें दिया है, जहां पर हमने वोटिंग करवाई है ना, करीबन थाउजेंड हजार प्लस विद्यार्थी से डाटा जो है वो कलेक्शन हुआ है और हजार प्लस विद्यार्थियों ने यहां पर वोटिंग किया है। तो उसके अनुसार जो हमें यहां पर एक डाटा मिला और जो एक अंदाजा हमें मिल रहा है कि ऑन एन एवरेज स्कोर क्या बना है लोगों के बीच, तो इसके हिसाब से एक सेफ कट ऑफ, यानी कि अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो cut off, cut off clear होने के चांसेस आपके बनते हैं। तो यूआर के लिए मैं कहूंगा 180 से 185 नंबर के आसपास है ना, प्लस माइनस आप थोड़ा सा एरर परसेंटेज लेके चलिएगा क्योंकि एग्जैक्ट डाटा हमारे पास नहीं होता है, तो एरर परसेंटेज आप थोड़ा सा रखना है ना, प्लस माइनस 3 नंबर का। तो यूआर के लिए मैं कहूंगा 180 से 185, ईडब्ल्यूएस के लिए 175 से 180, ओबीसी के लिए 170 से 175, एससी 150 के आसपास और एसटी 140 के आसपास कहीं ना कहीं आपका अगर नंबर बनता है तो आप अपने कैटेगरी से कट ऑफ क्लियर करने लायक आप अपने बन सकते हो। लेकिन यहां पर बात मेरिट की भी आती है कि आपके नंबर अगर बहुत अच्छे हैं तो लिस्ट में आपको यहां पर इंक्लूड किया जाता है। जैसे लिस्ट 1 जब यहां पर निकाला जाएगा, लिस्ट 1 जब यहां पर क्लियर किया जाएगा तो बच्चे एक मान लो कि कट ऑफ जो है वो, वो 180 रखा गया, 180 नंबर कट ऑफ रखा गया यूआर के लिए, लेकिन जो बच्चे यहां पर 195 या 200 स्कोर कर रहे होंगे वो मेरिट में आएंगे और लिस्ट में इंक्लूड किए जाएंगे। तो ये बात भी यहां पर होता है, बहुत सारे फैक्टर काम करते हैं, लिस्ट तैयार होता है, कट ऑफ क्लियर होता है, लोग, बच्चों के मेरिट बनते हैं तो वो अलग-अलग तरीके से यहां पर देखे जाते हैं। तो मैं कहूंगा कि अगर इन चीजों को आप देख रहे हैं, आपके नंबर बन रहे हैं, तो थोड़ा सा अपने आप को संतावना दीजिए, अपने आप को पॉजिटिव रखिए कि हाँ मैं क्लियर कट ऑफ कर सकता हूं और लिस्ट में मेरा नाम भी हो सकता है। ठीक है, घबराने की जरूरत नहीं है और ना ही बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत है, क्योंकि सोचने से आपके नंबर ना बढ़ जाएंगे और ना ही घट जाएंगे। वहां पर सिर्फ और सिर्फ आप परेशान होंगे और आपके साथ साथ अपने आपके फैमिली, आपके परिवार, आपका माता पिता जो हैं वो परेशान होंगे, जो आपको देख रहे हैं परेशान होते हुए कि इनके नंबर नहीं बन रहे। तो थोड़ा सा इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, है ना। जिंदगी अभी और आगे भी है और भी चीज़ें करने के लिए है। This is not the last thing that you have to do in your life.
ठीक है, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए और पॉजिटिव रहिए। बाकी जितने विद्यार्थी हमारे हैं जो कि पीजी llb 2025 के लिए तैयारी शुरू कर रहे हैं, 2025 वालों के लिए मैं कह दूं बेटा अब समय जो है अब अपने आप को शुरू कर दो, चालू कर दो, है ना, क्योंकि अब आगे चलकर आप ये मत वेट करिए कि एक समय आएगा, है ना, कि हम आगे चलकर अगस्त में जाकर, सितंबर अक्टूबर में जाकर या दिसंबर में जब फॉर्म आएगा तब हम अपनी तैयारी को शुरू करने वाले हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अभी समय है, पर्याप्त समय है आपसे, आपके पास, है ना, सफिशिएंट टाइम जो है वो आपके पास है। अभी से शुरू करो, आराम से पढ़ाई करो, एक एक चैप्टर को डिटेल में पढ़ो और रिवीजन करो। आपकी क्लास यूट्यूब पर जो है वो आपकी क्लास चल रही है, यूट्यूब पर आपकी क्लास चल रही है। शाम को सात बजे सेवन पी एम मैं यहाँ पर रीजनिंग की क्लास आपको करवा रहा हूँ। सेवन पी एम रीजनिंग की क्लास आपकी हो रही है, तो सात बजे रीजनिंग की क्लास यूट्यूब पर आप लोग जरूर ज्वाइन करें। प्लस जो आपके बैचेज हैं हमारे, उस बैचेज में अगर आपने एडमिशन नहीं लिया है तो जाकर उस बैच में एडमिशन भी आप लोग ले लें। बैच में एडमिशन लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर वेबसाइट पर ओपन करिएगा या फिर एप्लीकेशन पर जाइएगा, वहां पर ऑल कोर्सेज में जाकर आप क्या करेंगे, UG and PG entrance exam पर जाएंगे और फिर जाएंगे आप लॉ एंट्रेंस पर और फिर आएंगे आप CUET LLB पर। यहां पर आपको दिखेगा CUET PG LLB और एमएससीटी लॉ महापैक भी है और विजय बैच सीओक्यूपी 11 विजय बैच भी है। तो इस दोनों में से कोई भी, किसी में भी आप इनरोलमेंट अपना कर सकते हैं और यहां पर आपके तैयारी जो है अभी से स्टार्ट हो जाएगी। आपका क्लास यानी कि आज से विजय बैच 8 अप्रैल से यहां पर लिखा हुआ 8 अप्रैल 2024 आपका शुरू हो रहा है। जो बच्चे नहीं लिए हैं, समय अभी भी है, अभी अभी कुछ शुरू हुआ नहीं है और ना ही बहुत ज्यादा लेट हुआ है, है ना। तो जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं हम, बिल्कुल फाउंडेशन को क्लियर करते हुए हर तरीके से, चैप्टर हो, मॉक टेस्ट हो, test series, books, e books, हर चीज को इंक्लूड करते हुए आपको यहां पर तैयारी कराया जाएगा। कंप्लीट सेशन रहेगा, कंप्लीट सिलेबस को कवर किया जाएगा। तो अभी आप लोग जाकर अगर नहीं लिए हो तो जाके अभी तक एडमिशन ले लीजिए विजय बैच में, या फिर आप या तो महापैक ले लीजिए, दोनों में से कोई एक काम कर लीजिएगा, या तो महापैक में एडमिशन या तो सीधा विजय बैच में एडमिशन। अगर महापैक में लेते हैं तो विजय बैच आपको मिलेगा मिलेगा, आगे चलकर कोई भी बैच आता है तो वो भी आपको दिया जाएगा। महापैक में जितने भी बैचेस होंगे उसका एक्सेस आपको दिया जाता है, ठीक है। यहां पर डिस्काउंट के लिए आप क्या करेंगे, डिस्काउंट के लिए आप कोड का इस्तेमाल कर लेंगे मेरा। यहां पर डिस्काउंट कोड क्या है, तो मैक्सिमम डिस्काउंट जो आपको मिलेगा वो मिलेगा S O N U eight zero eighty. इस कोड पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जाकर सभी लोग इस कोड का इस्तेमाल करिएगा, कूपन कोड में डिस्काउंट लेकर, और जाकर आप सभी फटाफट से अपना इनरोलमेंट एडमिशन जो है बैचेस में करवा लीजिए, या तो महापैक के अंदर या फिर विजय बैच के अंदर। 2025 वाले जितने विद्यार्थी हैं और 24 वाले कट ऑफ को लेकर बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। जो मैंने बता दिया है, या फिर आपको आपने भी अपना मार्क्स देखा है तो आपके अंदर भी वो अंदर आप, आपके आत्मा जो है वो बता रही होगी, आवाज आ रहा होगा वो चीज कि हम कितने पानी में है, है ना, किस लेवल पर है, कितना नंबर हमारा बना है, हो सकता है या नहीं हो सकता है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा परेशान मत होइए, है ना। रिजल्ट का वेट कर लेते हैं। रिजल्ट जो है फाइनल रिजल्ट कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि with in a week ten days आपका यहाँ पर निकाल दिया जाएगा, तो सारी चीजें बहुत ही क्लियर हो जाएगी उसके बाद, है ठीक है। बाकी कमेंट कर दीजिएगा आप अभी क्या महसूस कर रहे हैं रिजल्ट को लेकर या फिर कट ऑफ को लेकर, आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, तो सभी लोग आ, जितने भी हमारे प्यारे बच्चे हैं सभी लोग कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, जय हिंद, टेक केयर।